Hey what's up everybody, कैसे आप सब वीडियो को लाइक करो, शेर करो और सब्सक्राइब करो Good morning students, जैसा कि हम जानते हैं आपने बाइलोजी का चाप्टर फोर्स, The Living Bird पढ़ रहे हैं, ठीक है? इससे पहली वैली क्लास में हमने पढ़ा था, identification क्या होता है, nomenclature किसी organism का कैसे किया जाता है, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले classification, classification में taxonomic categories and taxonomic hierarchy के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? हम सभी जानते हैं, पिछले वीडियो में हमने discuss किया है, कि 1.7 to 1.8 million of species आज तक discover किये जा चुके हैं, इन species को सही से एक order में, एक logical order में इनकी study करने के लिए इनको हमने क्या किया? अलग-अलग categories में divide किया गया, और जब हम किसी organism को अलग-अलग categories में divide करते हैं, उसे क्या कहते हैं? taxonomical categories कहते हैं, ठीक है? आज का जो हमारा next topic है, वो क्या है? taxonomic hierarchy. taxonomic hierarchy होता क्या है? आज़ी देखते हैं, a system of arrangement for classification in which organism are placed in order of logical sequence. sequence, एक ऐसा arrangement classification का, जिस पे organisms को क्या order किया जाए, किस basis पर? logical sequence के basis पे जब हम organisms को order कर देते हैं, उसे क्या कहते हैं? taxonomical hierarchy कहते हैं, ठीक है? each category is referred to as a unit of classification, represents a rank. सभी जितने भी categories आप पढ़ेंगे, इसमें unit of classification में ये represent करती हैं क्या? rank को represent करती है, ठीक है? rank higher भी हो सकता है, rank lower भी हो सकता है, ठीक है? and is commonly termed as taxon, और इन categories को जब रैंग पर categories कर दी जाती है, classify कर भी जाती है, तब हम उसे क्या कहते हैं? taxon कहते हैं, ठीक है? यह आपको याद रखना है, इसके बाद, the smallest taxonomic or hierarchy group is species, इस classification में, जो है, smallest, taxonomic या फिरों कह सकते है, hierarchy group जो है, वो क्या है? species है, ठीक है? और इसका एक sequence होता है, किसी भी organism को अगर आपने उठाया, तो आपको इसी sequence में उसे क्या करना होता है? अरेंज करना होता है, उसकी study आप इसी sequence में करते हैं, सबसे पहले आप उसको देखते हैं कि वो species, इनको हम detail में पढ़ेंगे कि यह होता क्या है, लेकिन सबसे पहले क्या आता है? species, यह एक fundamental unit है किसकी classification की, species के बाद आते है genus, genus के बाद आते है family, then order, then class, then phylum, then kingdom, इस तरह किसी organism को हम क्या करते है, classify करते है, उसका species पता करते है, genus पता करते है, वो किस family में जाएगा, वो किस class relate करता है, वो किस phylum का है, और वो किस kingdom का है, यह यहां पर classify करना हम सीखेंगे, यह कैसे किया जाता है, यह चानेंगे, ठीके? और जो kingdom है, वो use किया जाता है, जब हम animals की study करते हैं, इसकी animals की, कह सकते हैं, जब हम जलोजी की बात करते हैं, तो वहां पर classification में क्या आता है? डिवीजन आ जाता है, क्या आ जाता है? डिवीजन आ जाता है, ठीके? और बाकी सारी चीज़े, as it is, same रहती है, बस kingdom जो है, वो animals के लिए use होता है, और डिवीजन जो होता है, वो किस के लिए use होता है, प्लांट के लिए use होता है, अब हम पढ़ेंगे कि species में को कैसे classify किया species, species जो है वो fundamental unit है, किसी भी classification की, ठीके? और इसके बाद species होता है, species means an organism of particular kind whose numbers can interbreed among themselves, species मतलब एक particular kind के organism, जो आपस में interbreed करें, उससे क्या produce होता है, एक fertile offspring produce होता है, उससे क्या गहते है, species कहते है, मतलब cat की जो species है, वो अगर cat species में अपना interbreed करेंगी, तो जो offspring होगा, वो क्या होगा, fertile होगा, human की बात करें, तो human भी, यहाँ का human या किसी और country का human, अगर आपस में interbreed करता है, तो उनसे क्या एक fertile offspring ही produce होगा, क्योंकि दोनों का जो species है, वो same है, ठीके? तो अगर आपको fertile offspring चलिए, तो common species होना बहुत जरूरी है, same species होना बहुत जरूरी है, जैसे, फर्स्ट एक्जामपल है, होमोशेपियन्स, होमोशेपियन्स, साइंटिफिक नेम है किसका? हुमन्स का, मैंने जब नॉन क्लेचर पढ़ाया था, तो उसके बताया था, कि अगर हैंड रिटेर है, तो दोनों के नीशे अंडर लाइन होगा, और जो species का लेटर है, वो क्या होना चाहिए? प्राइब मैंबर मैंचर रिटेर करते है तो आप करेंगे क्या मैं जो अगर प्र्टिकूलर मैंबर्स नहीं है नेशर के लौ के अगिंस चले आते हैं तो वो इन से जो उनको ऑफ़ीविंग करता है इस पशिक रहते हैं म्यूल हो और एंट्रब्रोड्रीट करते हैं यह क्या होता है यह आगे ज़कर प्रोड्रोड्यूस नहीं कर सकता हो करने हीन मेल हुड्स और फीमेल डंकी आखी इन्टरीट यह क्या होता है मैं अखे लैंघर की तो लॉइयर और टाइगर यह तो यह दोनों अलग अलग प्रीश हैна अगर इन्ट इन्टरीट कर लिया तो लर्ण का प्रोडूक्षन होगा और यह स्टरायर होगा तो same species के लोग या organisms जब interbreed करते हैं तो उनसे fertile offspring आता है अगर same species के नहीं है और तब उन्होंने interbreed कर लिया है तो क्या produce होगा? sterile offspring produce होगा, ठीक है? Next हम देखेंगे genus So next जो category है वो क्या है? Genus, genus का creation क्या होता है? कैसे होता है? Genus में, जिन species के morphologically या physiologically कुछ characters same होते हैं उन्हें हम क्यारण देते हैं? Same genus में रख देते हैं ठीक है? इसकी definition है Genus comparizes closely related species in ancestral relationship and with more or less morphologically and physiologically features जब कुछ morphological and physiological features मिल जाते हैं common characteristics मिल जाते हैं तो उन्हें किस में रख देते हैं? Same genus में रख देते हैं जैसे plants में देखिए potato, tomato, brinjal नाम से ही आपको लग रहा है कि इन में कुछ ना कुछ same है इनके कुछ characteristics same है ओर पोटेटों का जो scientific name है ये सब के scientific name रिखे है Solanum, Tuboresum, Tomato का है Solanum, Persicum and Brinjal का क्या है Solanum, Nigram ठीके ये इनके scientific name है आप इस पर ये देखिए कोई भी जो scientific name होता है उस पर जो ये first letter होता है वो क्या होता है? Genus होता है और जो second letter होता है तो आप यहां देखिए इन सबके तो मैं पोटेटो एंड ब्रिंजल के जो जीने सेम हैills को सेनक रख देते हैं। इनकी जो क्या है कि इस पीसी और है तो क्या है कुछ इस इस जिन मैं कुछ करेक्टर सेहन होते हैं उन्हें हम क्या रख देते हैं। एक ही जीनस में डाल देते हैं जैसे इस केस में हमने इन तीनों को कहां डाल दिया है सो ननम जीनस पर डाल दिया है ठीक है next one is in animals animals पर लॉयन टाइगर और लेपर इनको आप ध्यान से देखिए तो इनने कुछ ना कुछ characteristics आपको same डिखती है ठीक है तो होता कि लॉयन को साइंटिफिक नेम है वो क्या है पैंथरा लियो और अगर टाइगर का दिखा जा तो पैंथरा टाइगरस और लपर्ड का दिखा जा तो पैंथरा पाडस ठीक है तो यह रेखिए जो जीनस है वो क्या है यहाँ पर पैंथरा गया है जीनस में जो सेम है क्योंकि कुछ कॉमन केरक्टरिस्टिक्स इन सारे अनिमल्स में होता है जिसकी वज़े से इनका जीनस जो है वो सेव हो गया और इनकी जो इस्पीसीज है वो अलग अलग लोगी तो जीनस को क्रियेशिव कब होता है जब इस्पीसीज मे कुछ characteristics same होती है, तब हम उन्हें एक genus में डाल देते हैं, ठीक है? Next, taxonomical hierarchy जो हम पढ़ने जा रहे हैं, वो क्या है? Family, अब family कैसे create होती है? Group of genera with certain common characteristics form of family. Family कैसे create होती है? जो genera, जिनके common characteristics same होते हैं, उनको जब हम साथ में रख देते हैं, तो क्या create हो जाती है? Family create हो जाती है, मतलब कुछ genera है, जिनके certain characteristics same है, उन्हें हम साथ में रखेंगे, तो क्या create हो जाएगी? Family, जैसे plant में देखिए, solena, ठीक है? ये एक genera था, platuna, ये भी एक genera है, और धटूरा, ये भी एक genera है, इनमें कुछ common characteristics same है, जिसकी वज़े से इनको family, solenaecy में रखा गया है, किस family में रखा गया है? Solenaecy family में रखा गया है, ठीक है? अब हम देखते है animals में, animals में देखिए two different genera है, पैंथरा हमने की सुना था, loyal tiger, leopard, ये क्या है? पैंथरा किसका है? loyal tiger and leopard का genera है, और फैलिस जो है, वो cat है, ठीक है? जब इन दोनों को साथ में हम रख देते हैं, आपने देखा है, loyal tiger, cat और leopard, इन में कुछ ना कुछ characteristics आप जब में देखते हैं, तो आपको common लगते हैं, उन्हीं characteristics के base पर इनथे हमने किस family में रखा है? फैलेडी फैलिस फैलिस में रखा गया है, जिससे हम क्या कहते है? cat खाटे भी पहते हैं, खीक है? तो इन्हें आपने किस family के रखा? फैयनेटी फैयमली या फिर 儿टी फैयली एक और दूसरी फैयली जिसका नाम है कैनेटी फैयली में आते कोन है जैसे डॉग generation to the जह गए आपके जैक्स हो गए वुल्फ हो गए यह सब फ़रा जे मेशन then next आता है next category hierarchy आती है order order कैसे create होता है a group of related family makes an order जब कुछ related families के character फिर से same कर जाते हैं तो हम उन्हें क्या करते हैं फिर से एक order पे आकर रख देते हैं जैसे कि हमने पढ़ा यहां पर कि फैलेडी और केडिडी दो अलग अलग families हैं लेकिन इनको order same है कैसे देखिए फैलेडी मतलब cat की family और केडिडी मतलब dog की family इनको हमने किस order पे रखा कार्णिवोर और पे रखा मतलब की कार्णिवोर आप सभी घानते हैं कि animals को basically तीम पार्ट अगर में रखा गया है क्योंकि यह दूसरे animals का गया खाते हैं flesh eat करते हैं और इनके जो teeth का structure थोड़ा-थोड़ा same होता है उनके teeth mostly common होते हैं जिसकी वज़े से उन्हें कार्णिवोर फैमिली में रखा गया फिर अगर हम बात करें plants की तो theglades family and solenasi family इनके कुछ characters same है जिसकी वज़े से इन दोनों को कहा रखा गया polynomials order में रख लिए नेक्स हम पढ़ेंगे next category sorry हाई टैक्सिट्पोनमिकल हर की है क्लास आएं से ग्लास क्लास में गिए स disciples कौन हो जाते हैं तो यह एक ड्रैइन प्रामा कि अ धब है प्लिबरक्ण्थ अजाते हैं जमते पुंच आहां जाते हैं और कर्णी और हैसे फॉड़ाता में की कारिशा आपते कि बांपर हमी होते हैं. इन दोनों में बॉड़ी जब orders में कुछ common characteristics seem होती है तो उन्हें एक class पर लाकर रंग दिया जाता है जैसे यहाँ पर आपको एक example देखने को मिलाते हैं next one is phylum, phylum में क्या होता है? In the group of related classes, जब classes के बीच में कुछ common characteristics आ जाती है तो उन्हें एक साथ रखने के बाद हम किसमें डाल देते हैं? Amphibians, reptiles, birds, mammals इनको किस phylum में रखा जाता है? Chaudeta phylum में रखा जाता है क्योंकि कुछ जो characteristics है इन सब में common होने की वज़े से इनको chaudeta phylum में रख दिया जाता है ठीक है इन पूरी categories में आपको एक बार धान रखने कि कुछ common characteristics सेव होने की वज़े से इनको एक दूसरे से relate करके बनाया जाता है species, genus, class, order, phylum यह सारी चीज़े create की जाते हैं ठीक है? सो लास्ट जो हमारी taxonomical hierarchy है वो क्या है kingdom kingdom क्या होता है? इस the largest division of the living beings यह क्या है? living beings का सबसे largest division है सबसे बड़ा division है ठीक है? all animals belonging to various phylums are assigned to the highest category called kingdom animelia ठीक है? जितने भी animals हैं वो जिस भी phylum से assign करते हैं यह जिस भी phylum में आते हैं उनको highest category kingdom की रखी गई है जिसको कहते हैं क्या एनीमिया ठीक है? एनीमिया मतलब kingdom का मतलब मैंने आपको पहली बता के रखा है कि kingdom मतलब जुलोजी में use हो रहा है इसमें mainly basically आप किस के बारे में animals के बारे में read करेंगे ठीक है? then next राता है kingdom planty comprises all parts from various divisions और the kingdom planty रोव जिसे हमने क्या होला था division बोला था इसे क्या बोला जाता है division बोला जाता है यह बाटनी में होता है ठीक है? तो इस kingdom है बेसिकली दो part में divide है animaliya and planty उन्चाला ह एनीमिया में हम animals के बारे में पंढ़ते हैं और plant हमे में supplants के बारे में पंढ़ते है से होती है species से होती है then genus then family order class phylum and kingdom किसी भी organism को जब identify करते हैं उसका nomenclature करते हैं उसके जो nomenclature होते हैं उसके दो words होते हैं हमने पढ़ा था कि organisms के जो name होते हैं वो binomial होते हैं तो उसके name में क्या होता है एक जो होते है हो क्या होता है species होता है ठीक है जैसे homo sapiens homo क्या है genus है और sapiens क्या है species है उसको जो s है वो small होगा और दोनों को genus and species को किसी भी scientific name में अगर handwritten है तो उसे क्या करते हैं underlying करते हैं ठीक है फिर आपको कोई organism मिला तो आप उसकी family देखोगे फिर वो किस order में जासकता है उसकी न आपको इजल्फा सबसक्का करके क्यों सब जासकते है यह और एक बात यहां पर जैसे हम higher taxonomy की तरफ बढसेंंगे वैसे जो common characteristics हैं क्या होती जाएब इसाओन नीडि़ कॉमन क्यारक्टर्स पिलेंगी फिर थोड़ी कम जीनस में ऐसे करते करते लास्ट तक आते आते जो कॉमन क्यारक्टरिस्टिक्स है वो अल्मोस्ट बहुत कम हो जाती है ठीक है अब हमने जब फर्स लेक्चर स्टार्ट किया था तो उस पर मैंने आपको पढ़ाया कि कौन-कौ उस पर लिविंग वर्ड का टेक्सोनॉमिकल एड्स को खतम कर दिया है मतलब इस बार आपके एक्जाम में टेक्सोनॉमिकल एड्स से कोई भी कुश्यन नहीं आने वाला है ठीक है वो टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है ठीक और जब आप चार्टर नॉम्बर थर्ड और फ उसका खाब से चीज़ों को डिमाईर किया अ connects में जाएगा वह आने वाले जैसे जह प्रस चाप्टर से पढ़ेंगे वह छीजहिक आ आंपको क्लीर होती जायंगी कौन सो अर्गनिसम कहां पर जाकर उसका क्या क्लासिफिकेशन सहीफिकेशन होता है वो आपको पता चलिया इस चाप्टर में basically आपको यह जाना था कि species, genus, family, order, class, phylum, kingdom यह किस से relate करके बनी होती है ठीक है और आपको यह जो है यह पूरा याद होना चाहिए कि इसका sequence क्या होता है यह आपको पूरा का पूरा याद होना चाहिए I hope आपको चाप्टर 4 समझ में आ गया होगा Second chapter जो होगा biological classification इस वीडियो को देखने के बाद जब next मतलब आप Friday को वीडियो देख रहें Next class पे आपको इस चाप्टर के सारे NCRT के answers मिल जाएंगे It means Saturday को ठीक है और जब next week आएगा तब आपका second chapter biological classification स्टार्ट होगा तब तक के लिए बुनपाए